दोस्तों नमस्कार किसानुजला प्लांटेसन के इस वीडियो में मैं चंदनेकेडमी चैनल पर सीपी सिंग आपका हारदिक स्वागत अभी नंदन और वंदन करता हूँ और आज एक बहुत अच्छी सक्सियत बहुत अच्छे प्रदेश हरियाना में हम हैं और हरियाना का ये एक बहुत अच्छा जिला है इसकी खास्यते भी हैं और हमारे साथ इस समय दिलसरजी हैं और ये पेसे से एड़ोकेट भी हैं और कई इनके बड़े-बड़े फाम हैं और से लगभग चार एकड में यह यहां पर चंदन लगा हुआ है तो अपने बारे में और यहां की जो लोकेशन है इसके बारे में बताएंगे वकिल साहब तो एड़ोकेट दलसेर जी आपका बहुत हो स्वागत है धन्यवाद नमस्कार साहब आपने हमें मोका दी आप यहां और यह आपका फार्म जाहिए किसे जगे पर है जराब दरसको यह भीवानी रोड पर बीडबारा वन करके गाउं है यह शेर के लगता हुआ ही फारम है अभी शैनी साहब की मदद से और सयोग से मैंने एक हजार पोदे लगाएं तकरीबन चारेकर में चंदन के दिखा दें लगबग चार एकड़ है सरी फारम आपका लगबग चार एकड़ में इन्हों ने बीच में यह आप देख लेंगे और यह टोटल और अर्गैनिक है अच्छा आप यह बताईएगा इसके बहुत्ते समय आपने कोई डी एपी यूरिया कोई खाद किसी तरह का कुछ डाला है कोई भी हमने खाद का प्रियोग इसमें नहीं करा है जो भी है और गैनिक इसमें डला हुआ मामला चैक गोबर का खाद हो यह बाकी कुछ हो जो हम लगाता डालते रहे वर्मी कंपोस्ट हो गया इसमें किसी भी खाद्य परदात का किसी भी दवाई का कोई भी इस्तिमान नह करेंगी जो उसमें जैसे गव मूत्र होता है या कोई और आप जैसा रिक्ती राय देगा हम भी दो चाट जगे देखेंगे उसी मूत्र का ही हम ज्यादतर प्रियोग करते हैं बिल्कुल बिल्कुल वह बहुत अच्छा है और गैनिक प्रोड़क्ट मार्कीट में आ रहे हैं और जैसा कि आपके दूसरे फार्म पर में देखा हुआ है ड्रम रखे वे हैं उसमें आपने अलग अलग जो है चीजे बनाई है तो वह फसलों पर छड़कने के लिए तो आपके जैसे बहुत कम लोग है जो और गैनिक तर जा रहे हैं तो आपका क्या मानना है आप एक करोना वगेरा जो लोग और गैनिक इस खाने में इस्तेमाल कर रहे थे उनको दिक्टे कमाई बिल्कुल और आपका दूसरा इससे आई भी बढ़ती है इस समय जनता और गैनिक लेने के लिए तैयार है मार्केट में अबलेबल होना चाहिए काफी सारे लोग तैयार है हमारी आए में भी विर्दी है और दूसरा हम एक समाज सिवा भी कर रहें बिल्कुल बहुत अच्छा अच्छा मुझे सबसे ज्यादे अच्छा जो लगा वह इसलिए लगा यह और गैनिक का एक कॉंसेप्ट एक तो आप इसमें कोई भी दबाई नहीं डालेंगे कोई फर्टिला सब्सक्राइब लगने वाली जो दबाईयां है जो डीएपी वगेरा यह कैमिकल फर्टिलाजर आप लगाते उसका पैसा बच रहा है तो कहीं भी मैं मानता हूं नुकसान का तो इस्थिति नहीं रहेगी बिल्कुल कोई नुकसान की स्थिति नहीं रहती साब करने की साथ साल से कर रहा हूं परन्तु अब उस फसल पर उस चीज का कोई असर नहीं दिखेंगा कि दबाव में है तो कि हमने फिर और गनिक गोबर खाद और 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 गनिक जो भी था वो मट्रीयर हम केचवा खाद यह सब डालते रहे तो अब जमीन में पूरा इस समय बिल्कुल पर वही पैदाबार दे रही है जितना खाद डालने के बाद दे रही बिल्कुल बहुत में तो दिक्कत हुई गया पर अगर आप हमरे चैनल पर पहली बार है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे वीडियो को लाइक और सेयर भी करें और हमसे अगर आप संपर करना चाहते हैं तो इसक्रीन पर आपको टॉल फिरी नंबर दिखाए दे रहा वनेट डवल जीरो त्रीवन थरी थरी नाइन फॉर नहीं तो वकिल साव यह जैसे आपने प्लांट लगाए है चंदन वाले तो चंदन से चंदन की दूरी कितनी है चंदन से चंदन की पेड़े प् वकिल साब के यहां पर करवाया है किसान अज्जल अप्लांटेशन से काफी दिन से जुड़े वे हैं और मैं तो धन्यवाद करना चाहूंगा ऐसे किसानों का जो और लोगों के लिए मार्क दर सक हैं और बहुत सारे लोग इस बात को कहते हैं कि हम इस तरह से इसमें कोई ख आपका प्लांटेशन है इस डॉल पर नीचे अलू लगा हुआ है अच्छा अलू लगवा दिया है और आलू के ओपर मूली भी लगवा दिया अरे साब बहुत बढ़िया तो आपको डबल बैनिफिट होगा एक तो इसमें आपने कोई फर्टिलाजर कोई केमिकल नहीं लग अब है अगे मेरा जो विचार है मैं हर प्रियोग करना चाहरा हूं कि गाजर भी लगाँ अगली बार सारी चीज क्योंकि इस बार तो प्लांटेशन होना था तो समय कम था तो इसमें तो अगर हम 100% समय दे दे तो इसमें हम इतनी आंदनी ले सकते हैं कि आम किसान विचारा स कोच नहीं पा रहा है जी जी कहके इसमें आपके पेड़ भी हो जाएंगे यह पेड़ भी चलते रहेंगे अच्छे जो इस पर कवर लगाया गया है तो जैसे हमारी संस्ता से लोग बाग कल से इसमें मेनत कर रहे थे दो तीन दिन निन उन्होंने इसमें लगडिया लगाना को उसका नुकसान होता ही होता है जो आप लोगों ने कवर कर दिया है उसको इसके अंदर से रोचनी भी इसको मिल रही है एचिजा विशेम इन रहाई और वह पाले से भी बचाएगा तो इसका पूर्ण रूप सेफाइदा होगा संस्ता कर्यों नहीं मैं इसकी कोई दिखा बताएट अगर हमारा काम अब कooky सब्सक्राइब हैं नहीं है तो फिर वांगे नहीं हैं आपका इस वीडियो नितियो समय निकाल करके आप आए उम्मीद करेंगे हम अच्छे सब्सक्राइब करें और समाज को जो एक यह ठेल की तरफ हम देकर करके जा हैं संपर्क कर रहे हैं तो जिन लोगोंने भी ऑर्गनिक सरसों बोया है वो चाहे पीली हो या काली हो आपने तिल भी लगाया और बहुत सकते हैं को के तैसे निंग्राणी के लिए कैम्रा भी लगवाया गया हैं कि इसमें किसी भी समय कोई भी फर्टिलाइजर कोई भी और्गैनिक के अलावा कुछ और लगाया नहीं गया है आप लोग ने वीडियो को देखा इतने समय अपना दिया दर्सकी हमारे लिए बहुत बड़ी सपोर्टर हैं सपोर्टर लोबी है हमारे लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद नमस्क बहुत बड़ी सवाद करते हैं इंड़ी संदर स्क्राइजर नमस्क्राइन नमस्क्षड है हमेद Emmy Eduard को ए। लृह थिवल्यर को प्हूदर दिस लिए अट्सवदर्टर लोग्स्का सवाद हो सपी जेदयों अनGEण 12व मेंने सब्सक्षाई गव उल्च्टर लिग्षा इं झाल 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 झाल